दोस्तों, आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि सौ भेड़िए लेकर जाने से अच्छा है कि एक दहाड़ता हुआ शेर लेकर चलो। जी हाँ, आज हम उसी शेर बाघ के बारे में जानेंगे जो कि भारत का राष्ट्रीय पशु है। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को बनाया गया, जो कि project tiger यानी bagh pariyojna जब उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में चला, जिसके कारण बाघों को संकटग्रस्त बताया गया, उस वक्त भारत को राष्ट्रीय पशु बाघ बनाया गया। यह बाघ शब्द की उत्पत्ति अंग्रेजी के Lion और संस्कृत के व्याघ्र से हुई है। इसका वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टिग्रिस है, जो शायद आप जानते हो, परंतु आज हम उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो आप शायद ना जानते हो। बाघ अक्सर दलदले और घास वाले क्षेत्र में रहना पसंद करते हैं। यह अपना शिकार हमेशा अक्सर पीछे से वार करता है और इसका भारी भरकम का शरीर होने के कारण जिसका वजन तीन सौ केजी तक हो जाता है, जिसके कारण यह ज़्यादा दूर तक अपने शिकार को तैरना और दौड़कर नहीं पकड़ पाता है। हालांकि यह तैरना इसकी एक शौकीन है, क्योंकि यह बिल्ली के प्रजाति के बराबर है। अगर बाघ की बात की जाए तो इसकी लंबाई, जो कि लंबाई होती है वो दो मीटर तक की होती है और इसकी ऊंचाई एक मीटर तक की होती है। इसकी जो मादा बाघें होती हैं वे इससे शारीरिक रूप से उतनी सक्षम नहीं होती है जो कि नर बाघ होते हैं। और इसका जो गर्भकाल होता है वो साढ़े तीन महीने का होता है। बाघ का गर्भकाल साढ़े तीन महीने का होता है। उसके बाद जो शेरनी सॉरी बाघिन होती है उनके साथ उनके बच्चे रहना पसंद करते हैं और बाघ अकेला फिर हो जाता है। उसके बाद ये अढ़ाई साल तक उनके साथ रहते हैं। उसके बाद ये जो छोटे बच्चे बाघ होते हैं वे अढ़ाई साल के बाद फिर बड़े हो जाते हैं। अक्सर भारत में बाघों की संख्या देखी गई कि विश्व की जितनी छः हज़ार बाघें हैं उसकी आधा यानी फिफ्टी परसेंट बाघ भारत में ही पाए जाते हैं। तो इसके कारण बाघों की विशेष रूप से ध्यान दी गई और यह प्रोजेक्ट चलाया गया कि अगर बाघों को किसी भी प्रकार का शिकार किया जाएगा तो बाघों में कानूनी रूप से कार्रवाई की जाएगी। ये बाघ अक्सर आपको उन क्षेत्रों में पाए जाएंगे जो कि घास वाले क्षेत्र होते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया है। तो दोस्तों, ये छोटी सी वीडियो थी जो कि आपको बाघ के बारे में थोड़ी सी नॉलेज देती है। तो आप बाघों से थोड़ा संभल के रहें और उनका शिकार ना करें ताकि आने वाला कल हमारी प्रजातियों को देख पाए। फिर मिलेंगे इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, आपको यहाँ पे नॉलेजफुल वीडियो मिलती रहेगी।